दोस्तों अगर आप लोग अपने जियो का रिचार्च करना चाहते हो Amazon Pay से तो आज मैं आपको इस वीडियो में डेटा रिचार्च करके बताने वाला हूँ अगर आपके अपने मोबायल में डेटा का रिचार्च खतम हो गया है जो भी आपको एक दिन में 1GB, 1.5GB आपको जो मिलता है वो खतम हो चुका है अगर आपने data booster करना चाहते हो या फिर एक दिन में और ज़्यदा आप data को use करना चाहते हो तो इसके लिए आपको data का recharge करना पड़ता है तो आज में आपको Amazon Pay से किस तरीके से आप लोग data recharge कर सकते हो वो भी अपने geocim में वो आज आप इस वीडियो से सिख जाएंगे तो चलो दोस्तो वीडियो सुरू करते हैं और जानते हैं किस तरीके से आप लोग data recharge कर सकते हैं हेलो दोस्तो मेरे नहीं सुभम और आप देखेर हमारा यूटूब चैनल टेकिनिकल सुभम वाई टी चलो कुछ नहीं सिखते हैं और ऐसी आमेजिंग वीडियो से देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब या सिख कर लीजिए तो सबसे पहले मुझे यहां पर से Amazon एप्लिकेशन को ओपन करना है तो यहां पर से मैं अपने Amazon को ओपन कर लेता हूँ इसके बाद आपको करना क्या है जहान से देखिएगा इस वीडियो को ताकि आपको और भी अच्छे तरीकी से समझे में आ जाए अब यहां पर से आपको चार ओप्सन मिलते हैं Amazon Pay का ओप्सन आपको इस पर क्लिक करना है अब यहां पर से देख सकते हो कई सार यहां पर से ओप्सन आ जाते हैं उपर आपको सो कर रहा है टोटल केश बेग अर्न तो यहां पर से मुझे 520 रुपे मुझे अब तक केश बेग अर्न हुए हैं अगर आपको जानना है कि Amazon Pay से हमको कैश बेग कैसे मिलता है तो नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा मैं इसके लिए भी एक प्रॉपर वीडियो ले आऊँगा वैसे मैंने अभी फिलाल एक वीडियो अप्लोट किया है कि phone pay application से cashback कैसे मिलता है description पर link के जा कि इस वीडियो को देख लिजिए अब यहाँ पर से मुझे recharge करना है तो recharge वाले यहाँ पर से आपको option मिलता है आपको थोड़ नीचे आना है तो यहाँ पर से नीचे आने के पर आपको यहाँ पर से मिलता है mobile recharge तो यहाँ पर से आप और भी चाहँ कुछ कर सकते हैं तो mobile recharge वाले option पर आपको क्लिक करना है इतना करने के बाद आपको यहाँ पर से जो भी आपका mobile number है वो आपको यहाँ पर से enter करना है तो जो मेरा mobile number है मैं यहाँ से enter कर लेता हूँ तो यहां पसे मैंने मुबाइल नमबर एंटर कर लिया है और यहां पसे जो मेरा C मैं जियो का है और मैं 36 गड़ से हूँ इसके बाद मुझे व्यू प्लान का ओप्सन है मुझे व्यू प्लान वाली ओप्सन पर क्लिक करना है और मुझे जाना है यहां पसे side में data add का तो यहाँ पर से data add on है मुझे इस पर click करना है अब जैसे कि मुझे 6GB reality का use करना है क्योंकि मैं 6GB का use करता हूँ तो यहाँ पर से कुछ दिन चल जाता है क्योंकि मुझे videos upload करने होते हैं YouTube पर तो मुझे यहाँ पर से कुछ कुछ रिचार्ज extra करवा के रखने परते हैं तो यहाँ पर से मैं 6GB reality वाला click कर लेता हूँ तो यहाँ पर से मैं 61 click करता हूँ अब यहाँ पर से मुझे continue वाला option मुझे इस पर click करना है इतना करने के बाद अब आपको यहाँ पर से सब कुछ देखने को मिलेगा अब नीचे आपको यहाँ पर से option मिल जाता है Amazon Pay UPI यहाँ पर से जो मेरा account है वो सो हो जाता है अब मुझे swipe to pay है तो यहाँ पर से देख सकते हैं मुझे swipe to pay करना है अब इतना होने के बाद एक UPI PIN मांगेगा जो भी आपने UPI PIN सेलेक्ट किया हुआ वो आपको यहाँ पर से enter करना है इसके बाद जो आपका payment processing हो रहा है अब थोड़ा सा wait लगेगा दिन के आपको 5 से 10 सेकंड का wait करना पड़ेगा जो कि यहाँ पर से देख सकते हो जो मेरा mobile number है यहाँ पर से payment dedicated हो चुका है और मेरा successfully मेरा यहाँ पर से हो चुका है अब मेरा पर से message भी आ चुके है आपने mobile prepared recharge के लिए यहाँ पर से हो चुका है यहाँ पर से आप लोग message देख लिए है अब यहां से मुझे कुछ cashback मिला है, अगर मैं इस पर tape to reveal करता हूँ, तो आपके सामने में इसे reveal करता हूँ, यहां मुझे sketch card मिला हुआ है, तो यहां पसे मैं इसे click करता हूँ, और देखता हूँ मुझे sketch card में क्या मिला है, तो gate 100% back है, तो up to 20 रुपीस, तो यहां पसे अग से अराम से data recharge कर सकता हूँ, इसे तरीके से मैं google पे, phone पे सी भी कर सकता हूँ, अगर आपको वह वाली वीडियो भी देखने है, comment किजिएगा, मैं अगले वीडियो इसके रुपे लियाओंगा, मिलते हैं अगली वीडियो में और भी जादे इंट्रेसिंग वीडियो के साथ चैनलों से स्क्राइब किजिए, वीडियो को लाइक किजिए, थेंक्स वाचिंग इस वीडियो